क्या समाजवादी पार्टी पीजेपी में सेंध मारी की कोशिश कर रही है क्या चाचा श्रिपाल सिंग यादव छोटी बहु अपरणा यादव को समाजवादी पार्टी में लाने में जुटे हैं दरसल बीजेपी निता अपर्णा की पार्टी से नराजगे की खबरे लगातार चर्चम है कहा जा रहा है कि वो महिला आयोग में उपाध्यक्ष का पद मिलने से खुश नहीं है उन्हें ये कद के मुताबिक कम तर लग रहा है ऐसे में अपर्णा का अगला कदम क्या होगा इस पर अठकले तेस हो गई क्या मुलायम से यादव की पुत्रवध हो अपर्णा यादव बीजेपी में रहकर अब खुश नहीं क्या वो पार्टी से नराज है क्या यूपी महिलायोग में उपाध्यक्षपद की जिम्मेदारी अपर्णा को अपने कद के मताबिक छोटी लग रही ये सवाल तब उठने लगे जब अपर्णा की नाराज़की की चर्चाओं के बीच अचानक सुत्रों के हवाले से बड़ी खबर आई सुत्रों के मताबिक बीचेपी से नाराज अपर्णा यादव समाजवादी पार्टी के संपर्ट में है चाचा शेपाल यादव के जरीय अपर्णा समाजवादी पार्टी के संपर्ट में है नाराजगी की वज़ा धाई साल की मेहनत और सेफ़ाई परिवार के विरासत के मता किस वीच अपरना ने दिल्ली में डेरा डाल दिया है वो बीजेपी के आला निताओं से मिलकर अपनी बात रख सकती है पार्टी चाहे जो सफाई दे लेकिन अपरना के मामले में बीजेपी का धर्म संकट बढ़ा हुआ नजर आ रहा है अपरना यादो भले ही बीजेपी में हो लेकिन उनने कभी भी अखलेश यादो और डिंपल यादो के खिलाफ कुछ नहीं बोला ना ही सैफ़ाई परिवार के किसी सदस के खिलाफ सियासी टिपली की पूछा जा रहा है कि या उन्हें अभी तक बड़ी जिम्मेदारी ना मिलने की यही वज़े है हलांकि अब तक खुद अपरना यादो ने सारवजनिक तोर पर कुछ नहीं बोला है लेकिन उनके चुप्पी से सस्पेंस ओल भी बढ़ गया है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे